नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, इस चैनल पर अलग अलग खेलों के ट्रायल की जानकारी दी जाती है। अगर आप इस तरह की जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। दोस्तों, उत्तराखंड में khel mahakumbh 2023 की शुरुआत हो चुकी है। अलग अलग ज़िलों में ये खेल हो रहे हैं। तो आपने इन खेलों की तारीख का कैसे पता करना है? आपके नज़दीक में जो भी सरकारी स्कूल है, जो इंटरमीडिएट स्कूल है, आप वहाँ जाएंगे, वहाँ स्पोर्ट्स टीचर से मिलेंगे, उनसे आप आपके यहाँ के जो न्याय पंचायत के खेल हैं वो किस तारीख में शुरू हो रहे हैं वो आप तारीख वहाँ से पता कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो विकास खंड में आप जाएंगे, अपने ब्लॉक ब्लॉक कार्यालय में जाएंगे आप, तो वहाँ आपको युवा कल्याण का जो ऑफिस होगा वहाँ आप जाएंगे, वहाँ अधिकारियों से मिलके भी आप इन खेलों की अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बाकी इंटरनेट के माध्यम से जो जानकारियाँ आएंगी वो मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता रहूँगा। देखिए, ये जो खबर है खेलों की, ये काशीपुर से मैं आपको खबर, काशीपुर से खबर है और खटीमा क्षेत्र की खबर है और पंतनगर क्षेत्र की खबर है। काशीपुर क्षेत्र की सबसे पहले मैं आपको खबर पढ़ के सुना देता हूँ। देखिए, जो 11 से 14 साल के और 14 से 17 साल के और 17 से 19 साल के जो खिलाड़ी हैं वो हिस्सा ले सकते हैं इन खेलों में। जो अभी शुरुआत कर रहे हैं खेलों की वो भी जा सकते हैं। अभी न्याय पंचायत स्तर पर सबसे पहले ये खेल होंगे। जो लोग न्याय पंचायत में निकलेंगे वो लोग ब्लॉक स्तर के खेलों में जाएंगे। जो लोग ब्लॉक स्तर के खेलों में जीतेंगे वो लोग जिला स्तरीय खेलों में जाएंगे। जो लोग जिला स्तरीय खेलों में जीतेंगे वो बाद में राज्य स्तरीय खेलों के लिए जाएंगे। देखिए, काशीपुर से खबर है, बीईओ आरएस नेगी द्वारा बताया गया है कि सात नवंबर से सात नवंबर 2023 से khel mahakumbh 2023 शुरू होगा। इसमें न्याय पंचायत और ब्लॉक स्तरीय खेलकूद प्रतियोगिताएं कराने के लिए निर्देश दिए गए हैं। सात नवंबर को बालक वर्ग और आठ नवंबर को बालिका वर्ग की खेल प्रतियोगिताएं होंगी। देखिए, सात नवंबर 2023 को बालक वर्ग की प्रतियोगिताएं होनी है यहाँ और आठ नवंबर 2023 को बालिका वर्ग की प्रतियोगिताएं होनी है। कुंडेश्वरी न्याय पंचायत की प्रतियोगिताएं किसान इंटर कॉलेज कुंडेश्वरी में होंगी और खड़गपुर की देव देवीपुरा की स्टेडियम में होंगी और बांसखेड़ा की राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय शिवलालपुर अमर झंडा में होंगी। तो देखिए, ये कहाँ प्रतियोगिताएं होनी है, ये एड्रेस आप देख रहे होंगे, तो यहाँ आप जाके खेल सकते हैं। आप 21 से 24 नवंबर तक स्टेडियम में ब्लॉक स्तरीय प्रतियोगिताएं होंगी। वहाँ पर प्रधानाचार्य डॉक्टर किरण सिंह देखिए और जो साथी हैं इनके वो सब मौजूद रहे हैं। देखिए, अभी फ़िलहाल न्याय पंचायत स्तर की सबसे पहले प्रतियोगिताएं होंगी, तो आपने न्याय पंचायत के जो भी लोग हैं, जो लोग जाना चाहते हैं तो इन खेलों में हिस्सा ले सकते हैं। देखिए, कुंडेश्वरी न्याय पंचायत की प्रतियोगिताएं होनी है और खड़गपुर की और बांसखेड़ा की। तो ये लोग देख ही लीजिए, देख लिया होगा आपने कि किस स्कूल में आपकी प्रतियोगिताएं होनी है, तो आपने वहाँ जाना है, पंजीकरण कराना है अपना और प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेना है। बाकी अधिक जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी इंटर कॉलेज में जाएंगे, वहाँ स्पोर्ट्स टीचर से मिलेंगे, उनसे अधिक जानकारी आप जुटा सकते हैं। बाकी देखिए, शांतिपुरी पंतनगर शांतिपुरी जीआईसी में न्याय पंचायत स्तरीय खेल महाकुंभ का आयोजन छः और सात नवंबर को होगा। देखिए, जीआईसी के प्रधानाचार्य नर बहादुर चंद्र द्वारा बताया गया है कि न्याय पंचायत स्तर के सभी गांवों के पात्र प्रतिभागी अपने या अपने पिता के स्थायी निवास प्रमाण पत्र के साथ छः नवंबर सुबह नौ बजे से पंजीकरण कर सकते हैं। देखिए, छः नवंबर से आप पंजीकरण कर सकते हैं इन खेलों के लिए। प्रतियोगिता के सभी मामलों में आयोजक मंडल का निर्णय अंतिम होगा। देखिए, इसके बाद खेल महाकुंभ की खबर खटीमा क्षेत्र से। देखिए, खेल महाकुंभ ब्लॉक कार्यालय सभागार में हुई बैठक में बताया गया है कि न्याय पंचायत स्तरीय प्रतियोगिताओं का पंजीकरण तीन और चार नवंबर को होगा। देखिए, तीन नवंबर और चार नवंबर 2023 को पंजीकरण होगा। खेल प्रतियोगिता छः से नौ नवंबर 2023 तक होगी। देखिए, छः से नौ नवंबर तक का खेल प्रतियोगिता होनी है। विकासखंड स्तरीय प्रतियोगिता का पंजीकरण सोलह नवंबर तक और खेल और खेल प्रतियोगिता सत्रह से इक्कीस नवंबर 2023 तक आयोजित करने पर सहमति बनी। न्याय व न्याय पंचायत स्तर पर प्रतियोगिता खेतल संडा खाम, बंडिया, झनकट और बिगराबाग में आयोजित होगी। वहां ब्लॉक प्रमुख Ranjit Singh Namdhari, BEO K S Samant, BEO Tarun Kumar Pant, क्षेत्रीय युवा कल्याण अधिकारी इमरान खान आदि से। देखिए, ये वहाँ मौजूद थे अधिकारी जो हैं। तो दोस्तों, आप लोग अगर आप ग्यारह से चौदह साल की उम्र के जो जो भी लोग हैं वो लोग इन खेलों में हिस्सा ले सकते हैं और चौदह से सत्रह साल के और सत्रह से उन्नीस साल के जो भी लोग हैं वो इन खेलों में हिस्सा ले सकते हैं। तो आपने इन खेलों की जानकारी जुटानी है, अगर जुटानी चाहते हैं तो आप अपने स्कूल में स्पोर्ट्स टीचर से संपर्क करेंगे और पंजीकरण करेंगे और इन खेलों में आप हिस्सा लें। देखिए, बाकी अखबार के माध्यम से या इंटरनेट के माध्यम से इन खेलों से जुड़ी कोई नई खबर अगर आएगी तो उसके लिए वीडियो बना दिया जाएगा। अगर आप किसी दूसरे ज़िले से सुन रहे हैं तो आपके ज़िले की जब भी कोई खबर आएगी खेलों से जुड़ी हुई तो उसके लिए भी वीडियो बना दिया जाएगा। आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में खेलों की एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।